हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CG Village Food channel.
तो आज मैं आप लोगों के लिए मूली भाजी की ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो शायद तक आप लोग कभी नहीं खाए होंगे। अब क्या है कि भाजी तो सबको पसंद नहीं होता, खास करके बच्चों को, और बच्चे भाजी खाने से कतराते ही हैं तो भाजी की सब्ज़ी हम सभी को नहीं खिला सकते। अब हरी सब्जियाँ खाना तो सभी के लिए अच्छा होता है, सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मूली भाजी तो और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ये पोषक तत्वों से भरपूर होता है। तो हमें इसको किसी न किसी रूप में बच्चों को, बड़ों को, सभी को खिलाना चाहिए। तो हम उनको किस तरीके से खिला सकते हैं, उसकी मैं आज आप लोगों को रेसिपी, एक बहुत ही आसान रेसिपी बताने वाली हूँ, जो आप सभी को खिला सकते हैं और सबको बहुत ही पसंद आने वाली है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो आज मैं आप लोगों को मूली भाजी की ऐसी रेसिपी बताने वाली हूँ जो लगभग सभी को पसंद आएगी और जो हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी होगा। तो रेसिपी बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर mooli bhaji ले लेना है। तो मैं यहाँ पर कंद वाला मूली भाजी ले रही हूँ। तो इसमें छोटा छोटा कंद आया है ये, और ये भाजी है तो कंद को हम सलाद के रूप में खाएंगे और भाजी से रेसिपी बनाएंगे। तो हमें सबसे पहले इसका जो ये डंठल वाला पार्ट है उसको निकाल देना है। और हाँ दोस्तों, मैंने भाजी को लाकर सबसे पहले अच्छे से इसे साफ पानी से, दो तीन पानी से धो लिया है, क्योंकि इसमें मिट्टी लगी हुई थी। और हमें इस तरीके से उसका जो डंठल वाला पार्ट है उसको निकाल देना है और भाजी वाला पार्ट ही हमें लेना है। अब भाजी से डंठल वाला पार्ट निकालने के बाद हमें इसको बारीक बारीक काट लेना है। तो आपसे जितना हो सके आप भाजी को उतना बारीक काट लें। अब क्या है कि जो हम लोग नाश्ता बनाने जा रहे हैं उसमें ये जो भाजी का जो हार्ड वाला पार्ट है वो अच्छे से नहीं पक पाता है और वो अच्छा नहीं लगता है उसका टेस्ट, और ये जो ग्रीन वाला भाजी वाला पार्ट है वो अच्छा लगता है। तो हमें इसी को ले लेना है, सब्जी की तरह नहीं है, सब्जी में सब ही पक जाता है और वो अच्छा लगता है। तो हमें इसी तरीके से सारी भाजी को काट लेना है। और ये देखिए मैंने सारी भाजी को अच्छे से बारीक बारीक काट लिया है। अब इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मोटा वाला चावल ले लिया है। तो ये चावल को मैंने अच्छे से धो करके सुखा लिया है। आपके पास जो चावल हो आप उसको ले सकते हैं, आपके पास अगर टुकड़े वाला चावल हो तो आप उसे भी ले सकते हैं। जो चावल आपके पास यूज ना हो आप उसको ले सकते हैं और उसे अच्छे से धो करके सुखा करके आपको उसको थोड़ा दरदरा सा पीसना है। इसको हमें ज़्यादा चिकना नहीं पीसना है, इस तरीके से हमें इसको थोड़ा दरदरा सा पीसना है। हमें किस तरीके से पीसना है, जिस तरीके से जो हम लोगों को मोटा वाला सूजी आता है उतना उस टाइप से हमें दरदरा लेना है। इस तरीके से दरदरा लेने से क्या होता है कि हमारा जो नाश्ता है वो थोड़ा क्रिस्पी सा, उसमें क्रंची सा टेस्ट आएगा। तो हमें उसी तरीके का लेना है। तो मैंने इसे हम हमें इसको एक बड़ा सा बाउल में निकाल लेना है। और ये देखिए मैंने एक किलो के करीब चावल लिया है और इसको बड़ा सा बाउल में निकाल लिया है।
अब इस रेसिपी को और भी बेहतर बनाने के लिए हमें थोड़ा सा चावल का आटा जो है इस तरीके से हमें बाहर निकाल लेना है। इस चावल के आटे को हम लोग बाद में उपयोग करेंगे तो हमें इसको थोड़ा सा बाहर निकाल लेना है। और ये देखिए मैंने यहाँ पर पानी को गर्म होने के लिए, उबलने के लिए रख दिया है। तो हमें बिल्कुल उबलते हुए पानी से ही इस आटा को हमें लगाना है। हमें इस आटा को एकदम थोड़ा सा ढीला इसका बैटर बनाना है। तो इसी तरीके से हमें इसमें पानी को डालते जाना है और हमें इसका इसी तरीके से धीरे-धीरे पानी को डालते हुए हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। और ये देखिए हमें इसी तरीके का बिल्कुल हमें इसी तरीके का इसका जो है बैटर बनाना है और इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पर हमें लगभग एक किलो चावल आटे के लिए हमें यहाँ पर आधा लीटर पानी की आवश्यकता होती है और हमें बस हमें इसमें उबला हुआ पानी ही डालना है, हमें इसमें कच्चा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, ताकि ये जो चावल आटा है वो अच्छे से पक भी जाता है और इसका जो है ये बैटर जो है वो अच्छे से बन जाता है। तो अब हमने जो भाजी को काट कर रखा है उस सबको हमें डाल करके इसमें अच्छे से मिला लेना है। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं इससे क्या बनाने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पर बनाने वाली हूँ जो मोटी रोटी है, चावल आटे से हम लोग बनाते हैं। और ये जो मैंने चावल का आटा थोड़ा सा निकाल कर रखा था उसको भी डाल दिया है। इसको डालने से क्या होता है कि हमारा जो है वो जो चावल आटे का हम लोग मोटी रोटी बनाते हैं वो थोड़ा सा क्रिस्पी सा इसका टेस्ट आता है। और अब हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेना है। और ये देखिए हमारा बैटर जो है बनकर तैयार है। अब हमें इसे बनाने के लिए तवा गरम कर लेनी है। तो मुझे नहीं पता कि ये नॉनस्टिक तवा से बनता है कि नहीं, लेकिन ये जो हम लोग घर में सिल्वर का तवा बना, तवा जिससे रोटी बनाते हैं या फिर लोहे के तवा, उससे हम लोग इसको बनाते हैं और ये बहुत ही अच्छा क्रिस्पी सा बनता है। तो इसको अंगारा रोटी या मोटी रोटी या फिर पनपुरवा रोटी जो भी कह सकते हैं, लेकिन आजकल क्या है कि इसे इंस्टेंट तरीके से बनाया जाता है। हम लोग गैस पर ही इसको बनाते हैं। अभी चूल्हे का तो यूज बहुत ही कम किया जाता है, वैसे करते हैं हम लोग घर में चूल्हे चूल्हे का यूज, लेकिन बहुत कम करते हैं। तो हमें इसी तरीके से तवा पर इसको फैला लेना है जो हमने आटा तैयार किया है। इसे तेल या घी जिससे भी बना सकते हैं, लेकिन घी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और हाँ, इसको हमें इस बनाने के लिए हमें तवा को एकदम ज़्यादा हाई फ्लेम पर गर्म नहीं करना है, इसको हमें मीडियम फ्लेम पर ही गर्म करना है। और ये देखिए 10 मिनट मैंने इसको ढक दिया था और ये साइड साइड से थोड़ा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हमें ऊपर से भी इसमें थोड़ा सा घी लगा लेना है और इसे पलट देना है, ताकि इसको पलटने के बाद फिर से ये नीचे से अच्छे से पक जाए। तो हमें ऊपर से थोड़ा सा घी लगाना पड़ता है, घी या तेल जो भी आप जिससे भी बना रहे हैं। और ये देखिए पाँच मिनट बाद ही ये नीचे से भी पक चुका है। तो हमें इसी तरीके से इसको बना लेना है और इसको बनाना बहुत ही आसान है।
और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। और इसे मीडियम फ्लेम पर ही इस तरीके से पका लेना है। बस 15 से 20 मिनट में ही ये जो रेसिपी है वो बनकर तैयार हो जाती है। और इसे टमाटर की चटनी, मिर्ची और मूली के साथ हमें इसको सर्व कर लेना है। तो जो भी इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और वीडियो पर लास्ट तक बने रहने के लिए thank you दोस्तों।